हेलो दोस्तों, चैनल पे आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। उम्मीद करते हैं कि आप सब अपने अपने घरों में रहेंगे और स्वस्थ रहेंगे। फिलीपींस के Makati City से इस समय बड़ी खबर आ रही है कि एक फ़्लाइट अटेंडेंट की bathtub में मौत हो गई है एक होटल के अंदर, जिसे लेकर लोगों में भी बहुत सारा गुस्सा है और ट्विटर पर वो जस्टिस की मांग कर रहे हैं। क्या है ये पूरा मुद्दा, पूरा बताएंगे, लेकिन उसके पहले रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे काम को आप ज़रूर सपोर्ट करें, एक सब्सक्राइब देके और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा के। फिलीपींस की Makati City में एक फ़्लाइट अटेंडेंट की डेड बॉडी मिली थी bathtub में, जी हाँ, एक होटल में Makati City में सैटरडे को, यानी कि 2 जनवरी को, जहां पर पुलिस भी मौके पर पहुंची और अपनी कार्रवाई भी शुरू कर दी। जो Makati City की पुलिस है उसने victim को आइडेंटिफाई किया Angelica Dacera के नाम से, जिनकी उम्र 23 साल थी और वो एज ए cabin crew काम करती थी General Santos City में। जो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन हुआ है उससे पता चला है कि एंजेलिका के एक फ्रेंड जिसका नाम था Rommel Galida, उन्होंने सबसे पहले bathtub में उन्हें मृत पाया था एक City Garden hotel में बैरंगे में। जी हाँ, ये बात है साढ़े बारह बजे की, करीब साढ़े बारह दोपहर के 2 जनवरी की ये बात है, जहाँ पर उनके फ्रेंड ने उन्हें मृत पाया था bathtub में। एंजेलिका को इस तरह से bathtub में देखना सबके लिए बहुत ही हैरान वाला दृश्य था, जिसे लेकर लोगों में भी इस समय बहुत गुस्सा है कि कैसे उनकी मौत हो सकती है। हालांकि अभी भी कुछ कारण नहीं पता चल पाया है और पुलिस पूरी लगी हुई है अपनी कार्रवाई करने में। तो जैसे ही कुछ अपडेट आता है इस सस्पिशियस डेथ को लेके तो हम आप तक ज़रूर पहुंचा देंगे, इसलिए नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबा देना सब्सक्राइब बटन के साथ साथ। अगले बार आपसे मिलते हैं इसी चैनल पे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।